सो आज का ये वीडियो उन सारे लोगों के लिए है जो बहुत दिनों से सोच रहे हैं कि मुझे यूटूब पर आना है मुझे भी एक यूटूब चैनल क्रियेट करना है सो और कितना सोचोगे टाइम आ गया है सोचना करो बंत और काम करो सुरू चलो आज एक साथ एक यूटूब चैनल क्रियेट करते है ओ भी आपके अंडरोइड फोन से अगर आप एक यूटूब चैनल क्रियेट करना चाहते है तो आपको चाहिए तीन चीज़ पहला एक स्मार्ट फोन या एक पीसी second एक email id जो आपके पास तो होगा ही third एक phone number अगर आपके पास ये तीन चीज़े है so congratulations guys आप eligible हो YouTuber बनने के लिए और जिन लोगों ने recently YouTube channel बनाया है आप सभी को best of luck और आप लोग भी इस वीडियो को पूरा end तक देखते रहो हो सकता है कि आपने कुछ setting side से miss कर दिया हो तो चलो अभी चलते है mobile screen पे और मैं आप लोगो दिखाता हूँ कि क्या से आप लोग एकदम easiest way में YouTube channel बना सकते हैं तो सबसे पहले आप लोग को आ जाना है YouTube के application पे जैसे कि आप लोग देख सेकते हो मैं आ गया हूँ फिर आप लोग क्लिक करना है उपर corner में एक icon होगा ओह पे जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाप जो है मैंने मेरा photo लागा के रखा है इसलिए मेरा photo show हो रहा है अगर आपने photo बगरा set नहीं करके रखा है तो आपका जो नाम है आप लोग चाहो तो आपका photo भी लगा सकते हो या फिर आपके साबसे एक professional logo बनाके वह भी आप लोग set कर सकते हो तो कोई भी logo लगाने के लिए आपको simply click करना है camera icon के उपर फिर आप लोग क्लिक करना है choose from your photos और आप लोग के सामने आपका gallery open हो जाएगा और यहां से आप लोग को आपका logo set कर लेना है और guys professionally channel का logo कैसे बनाते हैं इसके ओपर एक video बहुत जल्दी आएगा कलिया परसू आप लोग देख लेना ठीक है अगर कोई बड़ा channel है तो उस नाम को आप लोग मत दो क्यूंकि आज नहीं तो कल आपको problem होगा और जो main बात है कभी भी आपके channel पर जो verified tick नहीं आएगा चलो for example यहापर मैं एक नाम दे देता हूँ देब lifestyle और नीचे एक option हो का handle का ओह पर आपको click करना है और यहापर भी जो है आपको देब lifestyle ही देना है फिर आपको कर देना है save तो यहापर आप लोग देख सकते हैं यहापर दिखा रहा है देब lifestyle ही taken तो चलो यहापर मैं दे देता हूँ real देब lifestyle कर देते हैं save For example, मैं चलता हूँ Chrome पे और आपे मैं टाइप करता हूँ www.youtube.com slash add there it आपका handle मेरा क्या है Real Dev Lifestyle आपे मैं डाल देता हूँ और side में आप लोग देख सकते हो हमारा जोई channel लेहाँ पर open हो गया है Second, आपको जोई कोई भी mention कर सकता है जैसे हम लोग करते हैं ना Facebook, Instagram पे add there देके हम दोस्त को mention करते हैं वो ऐसे ही कोई भी आपको mention कर पाएगा YouTube पर फिर ये सारा कुछ complete करने के बाद आपको simply click करना है create channel के ओपर जैसी आप लोग click करोगे आपका channel बस बन गया तो कैसे हम लोग का channel जोई बन गया है बट अभी तक जोई सारा कुछ complete नहीं हुआ है अभी जोई बहुत कुछ बाकी है अभी तो main काम start हुआ है अभी आप लोग को कुछ settings करना है जो सबसे जादा important है तो जो सारा settings हम लोग को करना है वो जो हम लोग YouTube के application से नहीं कर सकते हैं उसके लिए हम लोग को जाना है Chrome browser में desktop site को on कर देना है कुछ इस सरीके से और अब आप लोग को search करना है www.youtube.com अगर आप लोग के phone में पहले से YouTube studio installed है तो यसा हो सकता है कि जैसी आप लोग YouTube.com सर्च करों और तभी जो है यह आपको redirect कर दे YouTube studio में तो कुछ time के लिए आप लोग को YouTube studio को uninstall करना पड़ सकता है तो यहाँ पर आप लोग देख सेकते हो कि desktop site पे मैंने YouTube.com को open कर लिया है जिसका interface कुछ इस type का होगा और site corner में आप लोग देख सेकते हो एक option है sign in का तो यहाँ पर हम लोगों जो ही बाला email ID को sign in कर लेना है जो हमारे YouTube application पर sign in था तो यहाँ पर click करते है sign in के उपर और जो मेरा email ID है यहाँ पर मैं sign in कर लेता हूँ आप लोग भी sign in कर लिजे तो यहाँ पर आप लोग देख सेकते हो मैंने sign in कर लिया है अभी आप लोगो करना किया है simply आपको जोड़ा सा zoom कर लेना है और आपको click करना है channel icon के उपर यहाँ पर आप लोग के सामने एक option आएगा your channel बोलके ओहाँ पर आपको click करना है और अभी आप लोग देख सेकते हो उपर जो है मैंने जो channel का नाम दिया था वो so हो रहा है और side में एक option है customize channel बोलके तो simply आपको आपको ओहाँ पर click करना है और अभी आप लोग देख सेकते हो कुछ इस तरह का page हम लोग के सामने open हो गया है तो हम लोग क्लिक करेंगे basic info के उपर और इधर हम लोग को सो हो रहा है channel का नाम handle और नीचे एक option है description बोलके तो यह description क्या है description होता है आपका channel का about section तो यहाँ पर जो है आप लोग को यह type करना है कि आप हो कौन आप क्या करते हो YouTube पे क्या चीज़ आप लोग करना चाहते हो और नीचे आपको एक point must देना है for business inquiry और आपको जो है आपका email id वहाँ पर डाल देना है तो इससे क्या होगा अगर कोई brand चाहेगा आपसे promotion कर राने के लिए तो वो brand जो है आपको इस email id पर contact करेगा तो चलो यहाँ पर आप लोग को दिखाने के लिए मेरा जो second वाला channel का about section है उसको यहाँ पर paste कर देते हैं तो बस इधर हमने इसको paste कर दिया है simple सा about section है अभी नीचे एक option है links का तो यहाँ पर आप लोग YouTube के तुरू आपका जो social media accounts है उनको आप लोग promote कर सकते हैं इधर जो है आप लोग आपका Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, website जो सारा links है उनको आप लोग पर paste कर सकते हैं तो जब भी कोई viewer आपके channel के about section पर जाएगा तो उन लोग जो है आपका social media handles है वो सो हो जाएगा आप लोग को click करना है add link के ऊपर और चलो यहाँ पर जो हम लोग Instagram को link करते हैं यहाँ पर जो link title है वो हम लोग daal देते है Instagram और जो URL है उसको हम लोग copy करके इधर paste कर देते तो ऐसे करके आप लोग add link के उपर click करके कोई भी link है यहाँ पर add कर सकते हैं अब नीचे एक option है contact info का, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर जो है आपको, आपका email ID है उसको डाल देना है, चलो यहाँ पर हमने email ID भी डाल दिया, तो सारा कुछ complete करने के बाद, simply आपको click करना है publish के उपर, और जो सारा कुछ आपने यहाँ पर डाला, सारा कुछ save हो जाएगा, अब चलते है branding के उपर, और यहाँ से जो है आप लोग आपका channel का जो logo है, वो आप लोग upload कर सकते हो, change या फिर remove कर सकते हो, आप लोग banner upload कर सकते हो, अब यह banner क्या होता है, आप लोग देखते होंगे कि जब हम लोग को YouTube channel विजिट करते है, उपर एक लंबा सा banner सो होता है, तो ही है banner, तो banner कैसे बनाते है, उसके उपर भी एक वीडियो आ जाएगा, आप लोग देख लेना, फिर आप लोग भी एक एच्छा कैसा banner बनागे, upload कर देना ही था, ठीक है, अब नीचे का option है, वीडियो watermark का, तो यहाँ पर आपको क्या upload करना है, यहाँ प तो यहाँ पर आप लोग को click करना है, फिर आप लोग क्लिक करना है channel के उपर, और guys यहाँ पर सबसे पहले आपको choose करना है आपका country, चलो यहाँ पर हम लोग select कर लेते हैं India, इंडिया, इंडिया, बस, अब नीचे एक option है keywords का, guys यह चीज बहुत जादा ही important है, मुझे काफी लोगना मुझे जानते हैं देवजित मोंडोल बोलके, तो यहाँ पर हम लोग देवजित मोंडोल भी डाल देते हैं, तो इससे क्या होगा अगर कोई बंदा देवजित मोंडोल बोलके search कर गए YouTube पे, तो यहाँ पर chances है कि मेरा चैनल है, वो search list पे सो हो जाए, अब कई लोग क्या करते हैं, जैसे कि मेरा चैनल का नाम है देवजित कर सकते हैं, और वही चीज जो है आप लोगो keywords में डालना है, अब लास्ट में एक option है, फिचर eligibility बोलके, वहाँ पर आपको जाना है, और आपका जो phone number है, वो यहाँ पर verify करना है, अगर आप लोग verify नहीं करोगे, तो आप लोग जो है custom thumbnail नहीं लगा पाओगे, यह custom thumbnail है क्या, जब आप लोग मेरे इस video के उपर click किये, तो क्या देखे click किये, एक photo था, आप लोगो बनाना पड़ता है, और उसको ही हम लोग बोलते है custom thumbnail, second, आप लोग 15 minutes के उपर video upload नहीं कर पाओगे, and third, आप लोग जो है live stream नहीं कर पाओगे, तो चलो यहाँ पर करते है channel को verify, click करते है verify phone number के उपर, आप लोग के सामने कुछ इस तरह का page open हो जाएगा, जहाँ पर सबसे पहले आपको country choose करना है, फिर नीचे आपको phone number डालना है, फिर click करना है gate code के उपर, आपके phone पे एक OTP आएगा, जो यहाँ पर आपको click करना है second वाले option पे use your valid ID के उपर, फिर आपको click करना है get email के उपर, आपके phone पे email आएगा, email को आपको open करना है, फिर आपको click करना है start verification के उपर, तो यहाँ पर जो है आपको आपको date of birth सो हो जाएगा, जो आपने डाला था mail create करने के time, अगर यह गलत है, तो आप ल click करना है next के उपर, इधर आप लोग का camera open हो जाएगा, और इधर आप लोग को जो है आपका जो ID है, उसका photo click करके submit कर देना है, फिलाल अभी मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, आप लोग कर लिजिए, और यह कर लेने के बाद, अल्मोस्ट आपका जो है सारा काम हो गया है, उन दोनों में से कोई एक आपको जो है complete करना है, आप लोग को long videos upload करके 4000 घंटे का watch time complete करना है, या फिर आप लोग को last 90 days के अंदर 10 million views complete करना है, shots upload करके, फिर आप लोग जो है आपके channel को monetize कर सकते हो, बाकि आप सभी लोग को best of luck, आप लोग जो है एकदम मन लगा के काम करो आपको इंडिया का number one YouTuber होना है, ठेक है, तो आज हमने जाना कि कैसे हम लोग एक YouTube channel create कर सकते हमारे smartphone से, और अभी भी जो है बहुत कुछ बाकि है, कि कैसे हम लोग लोग बनाए, कैसे हम लोग बनाए, कैसे हम लोग YouTube पे grow करे, अभी YouTube पे क्या के updates आ रहा है, guidelines में क्या के changes आ र आपका भाई खुस, यूटूब में ग्रो करने के बाद पार्टी बनता है, तो मिलते हैं नेक्स्ट कोई और वीडियो और वीडियो जब दे के लिए, बाई बाई, टेक केर